हेलो फ्रेंट्स क्राप्जन फोरी में आपका स्वागत है आज मैं फिर एक निव वीडियो लेकर आई हूँ इस वीडियो मैंने टेरा कोटा कले का यूज़ करके एक बर्ड बनाया है इस बर्ड को आप अपने गार्डन में या फिर अपने टेरिस गार्डन में सजा सकते हैं उमीद है आप लोगोंने मेरी ये सारी वीडियो जरूर देखी होगी अगर नहीं देखी है तो आप लोग मेरे चैनल पर विजट करकर देख सकते हैं मेरे चैनल पे ज्यादतर वीडियो इकोफ्रेंडली होती है अगर आप लोग ऐको फ्रेंडली चीजों को पसंद करते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं बैल बटन जरूर प्रेस करिए ताकि जब भी मैं कोई नए वीडियो डालूँ आप लोग को सबसे पहले नोटिफिकिशन मिल सके चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं यहां पर मैंने ऐलमूनियम फॉयल का यूज किया है अगर आप लोग चाहें तो नियूस पेपर भी इसके अंदर डाल सकते हैं इसकी थिकनेस कम करने के लिए मैंने ऐलमूनियम फॉयल का यूज किया है मैं पहली वीडियो में भी बता चुकी हूँ कि थिकनेस कम रखेंगे त तैयार किया है इस कले में थोड़ा बहुत साडुकले मिक्स हो जाने की वज़ास इसका टैक्शर ऐसा दीख रहा है आप लोग देख सकते हैं किस तरीके से मैंने सेब दिया है अगर आप लोग को बनाने में ज़्यादा दिक्कत हो रही है तो आप लोग किसी फोटो की हेल्प ले सकते हैं आप लोग कुछ भी बनाएं तो एक इमेज की हेल्प जरूर लें इससे बनाना आसान हो जाता है बनाइं यहाँ की बनाइं पड़े सकते हैं यहां पर मैंने एक आँख तयार कर ली इसी तरीके से मैं दूसरी आँख भी तयार कर लेती हूँ आप लोग देख सकते हैं या दोनों आँख तयार हो चुकी है इस तरीके से थोड़ा चिकना कर लेते हैं और अब हम पंजा बनाएंगे सेम तरीके से एक और पंजा तयार करेंगे और इस तरीके से कट लगा कर थोड़ा सा पानी लगा कर दोनों पंजे को चिपका देंगे यहां पर दोनों पैर मैंने चिपका दिया है अब यहां पर मैं इसके पंख का कटिंग करूंगी मैंने पंक का एक सेप चिपका दिया है उसके बाद हम पंक का टेक्चर देंगे इस तरीके से इसको हम बारीकी से एक एक पंक का कटिंग करेंगे मैं हलका सा आप लोग को दिखा देती हूँ कले वर्क में थोड़ा ज़्यादा समय लगता है हम जितना टाइम देते हैं उतनी फिनिशिंग अच्छी आती है दो-तीन घंटे की वीडियो को मैं कम से कम समय में एड़िट करके आप लोग को देती हूँ ताकि आप लोग देख सकें और आइडिया ले सकें मैं पूरी वीडियो नहीं डाल सकती आप लोग देख सकते हैं मैंने कैसे पंक का टेक्च्चर दिया है इसी तरीके से आप लोग लाइन करके और इसी तरीके से आप लोग टेक्च्चर दे लें के शुबए गए पीचे का पंक भी हम से पुसी तरीके से तयार करेंगे जैसे मैंने दोनों साइट का तयार किया था इस तरीके से लाइन ड्रॉ करके हम शेप देंगे आप लोग देख सकते हैं इसके उपर हम बारीक बारीक से इस तरीके से लाइन ड्रॉ करेंगे और उपर बॉडी पर भी ऐसे छोटे-छोटे डॉट्स बनाएंगे मैं पूरा नहीं दिखा सकती क्योंकि काफी समय लगता है और वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी इसके बाद हम पानी से थोड़ा ब्रसिंग कर लेते हैं थोड़ी शाइन आ जाएगी और बाकी डुश्ट भी खतम हो जाएगा यहां पर मैंने पूरी बॉड़ी पर डॉट वाला टेक्च्चर दे दिया है सायद दिखाई नहीं दे रहा है आप लोग देख सकते हैं कलर करना न करना आपकी चॉइस है आप चाहें तो कलर न भी करें क्योंकि नैचुरल क्ले की बनी चीजे और भी खुबसूरत दिखती है पर मैं यहां पर कलर करूंगी आप लोग देख सकते हैं कर देख सकते हैं कर देख सकते हैं तो कर देख सकते हैं है अब इसकी आखे बना लेती हूं आप लोग के आज की ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए पसंद है तो लाइक करिए अगर आप लोग लगी की वीडियो देखना पसंद करते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजए बैल बटन प्रेस कर लीजए ताकि जब भी में कोई नीव वीडियो डालू आप लोग को झाल